हाई गाईस एक बार फिर्शु सागात्य पसिविका आईट्यू बर्ड मस्ताक यूट्यूब चनल में कैसे हैं दूस्ते आप लोग कोरोना का प्रकोब बहुत जादा हो रहा है तो आप लोग घर में ही रहें सेप रहें और आज हम MS Excel के मतलब चार्ट वगरा सिख चुके हैं और जिन लोगा ने नहीं सिखा है तो पराने बीडियो में सीख लें और Day 10 में मैं आपको आज Spark Line का यूज सिखाऊंगा इस परक लाइन का यूज करने के लिए याद रहे कि Spark Line को समझने के लिए पहले आप चार्ट और पाइवर्ट टेबल जो होती है उनको समझ ले इसके लिए आप मारी पराने वीडियो को देख सकते हैं और देखने के बाद वहां सीखने के बाद ही आप इस वीडियो पे जी है इसमें मैंने ब्रेंड के नेम जो नेम है LG सेमसंग बगरा और जैनवरी फेर्वरी मार्च अप्रेल मई यह मान के चलिए इनकी सेल रिपोर्ट है मैं यहाँ पर एक रूप भंगा करके इसे मर्ज कर देता हूँ और यहाँ पर सेल्स रिपोर्ट याद रहेगा कि अपने को कि यहाँ पर सेल्स रिपोर्ट अपन बना रहे हैं यह स्पिकर से मैंने बना दिया अब अगर यहाँ पर आप देखके समझ रहे होंगे कि LG ब्रांड में जनवरी में हमने 20 पीस की सेलिंग की है फरवरी में 5 मार्च में यह है अप्रेल और मई सबसे ज़्यादा हमने अप्रेल में की है समसंग की जनवरी में फरवरी में मार्च में अलग-अलग मेंने की सेलिंग है पैनासोनिक, रियल, एनाई, माइक्रोमेक्स और लाबा सबी की यहाँ पर अलग-अलग सेलिंग दिखाए गई है 5 मेंने की अब हमारे पास इंसर्ड मीनियू में जो इसपर्क लाइन जो आफसर है, यह आ, इसे हम सीखने वाले हैं और यहाँ पर जो हमारे पास जो इसे यूज़ करने के तरीके हैं वो दो तरीके हैं हम पर depend करता है कि हम अपनी report को किस तरीके से show करना चाहते हैं दिखाना चाहते हैं जैसे कि आप देखेंगे मैं यहाँ पर click करूँगा इस जिगा पर अगर तो मैं चाहता हूँ कि LG जो product है उसकी monthly progress क्या है हर मैंने कहां selling कम जादा हो रही है उसको हम देखना चाहते हैं graph के रूप में इस पूरी हूँ monthly product एक ही है और मैंने अलग-अलग है तो यहाँ पर हम rubis काम करेंगे और यहाँ टाटा देखा लेगे लेकिन अगर यह कहा जाए कि भी मेरे को January के महीने में सारे item की report चाहिए यानि कि महीना एक ही है लेकिन item अलग-अलग है तो हम इस जगा पे इसको show कर सकते हैं कैसे करते हैं अभी आपको practical में देखे समझ में आएगा मैं दोने ही तरीके बताऊंगा आपको पहले से खाता हूँ रोवाली में यहां के लिए करता हूँ यहां आपको जो graph मंगाना है वहाँ अब line पे के लिए कीजिए और देखिए जी आ गया data range यहां पे आपको वो range चुननी है जिसको आपको मतलब graph में दिखाना है यह आपकी location है जो के दिख रही है यहां पहले से आ रही है अब आप ok कर देंगे तो यह line आ चुकी है इस park line आ चुकी है फिर दिख लीजिए click किया insert में गए line पे click किया range को select किया और यहां click करके इसकी जो location है जिसकी range चुन ली जो location भी आ गई ok किया जा गई हम इसको पकड़ के drag करेंगे तो यह पूरी में automatically copy हो जाएगा तो यह आपके सामने जो बनके आई है यह spark line कहलाती है इसको थोड़ा सा zoom कर देता हूँ और थोड़ा सा और उंचा करता हूँ ताकि आपको clearly समझ में आएगा मैं home में गया format में जाके row की height जो 15 है उसको मैं 25 कर देता हूँ यह देखिए मैं इसको यह देखिए यहाँ पर हम देख पा रहे है कि इस जवाब पर यह जो LG कर प्रोड़क्ट है उसकी selling progress दूसरे मेने में नीचे हुई फिर बड़ी है फिर और बड़ी है फिर थोड़ी कम हो गई इसके पहले मेने फिर बड़ी फिर बहुत जादा बड़ी फिर कम हो गई फिर फिर बिलकुल थोड़ी सी बड़ी है तो यह progress है 10, 12, 65, 23, 25 अगर हम इनकी value चेंज करते हैं माल लिए मैं करता हूँ 50 तो देखिए यह automatically change हो जाएगा इस sim बैसे ही है जैसे कि मैंने chart बताया था तो chart में जैसे हम यूज करते हैं इसको बैसे ही यहाँ पर आपको sparkline यूज करनी है तो मेरी request है के पहले आप chart को सीख ले chart वाली video देखने के बादी यहाँ पर आई अब मैं इनको select करके sorry मैं इनको select करके format जो design में जाते हैं जहाँ पर देखिए इस डिजाइनिंग दी है line आप line को change कर सकते हैं line को color style change कर सकते हैं जो आपको अच्छी लगे देखिए change हो रही है यहाँ से आप sparkline के color change कर सकते हैं जो आपने marker visible किया है उसकी line है change करना है यहाँ देखिए point highest point जो दिखिए slow होने लग गया lowest point नीचे slow होने लग गया negative value अगर यहाँ पर कोई value negative है तो वो भी यहाँ पर show होगी first point और last point इनको भी हम point wise भी दिखा सकते हैं marker आप देखिए marker बन के आचके हैं marker के color change करने हैं वो यहाँ से आप change कर सकते हैं marker के color ठीक है मैं इसको सबको अठा देता हूँ आप चाहें तो यहाँ पर यह column भी महा सकते हैं line के जवाब पर देखिए एक दो तीज चार पाँच तो पाँचों में जो चौथे नंबर पर सबसे ज़्यादा selling हो रही है सबसे कम second number पर selling होई है तो यह automatically यहाँ पर यह ऐसे available आपको होगा ठीक है यह win loss क्या होता है win loss में cable line आती है हम data row bys नहीं करना चाहते हैं column bys दिखाना चाहते हैं तो उसे कैसे उच करेंगे माल लेजिए मैं आप एक इनकी मैं उचाई को हैट को थोड़ा कम कर देता हूँ ताकि मुझे समझाने में problem ना आए ठीक है अब मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ एक निचे ले लेता हूँ इस दिखापर मुझे इनके लिए चार्ड बनाना है तो मैं insert में जाऊंगा lines पर किलिए करूँगा range में range चेनेंगे और location में इसकी जो location बहुचेनेंगे और ok करेंगे देखिए line आ चुकिए इसका मतलब यह है यहाँ पर अभी यहाँ आमने कहा कि product एक था लेकिन अलग-अलग महिने की report आ रही थी और यहाँ पर महिना एक ही होगा लेकिन अलग-अलग product की आपको जानकारे मिलेगी ठीक है अब क्या करेंगे इसमें आप जी समझ लीजिए यह देखिए मैं थोड़ा दवारा सक बनादा हूँ आप दिख सकते हैं आपे भी click किया insert range okay है ना तो हम ऐसे कर सकते हैं इनको select करके पकड़के खीचेंगे तो automatically यह formula की तरह copy भी हो जाता है यहाँ आप देख पा रहे हैं यहाँ पर पहले महिने जन्वरी के महिने में आप दिख रहे हैं जो पहला item है उसकी power is उससे कम second number बढ़ गया और बढ़ गया पर यह कम यह कम और देखो देख रहा है सबसे ज़्यादा यहाँ पर है यानि कि एक दो तीन शौथे नमबर पर एक, दो, टीन, चारव यह देख रहा है सब ज़्यादा सैलिंग हो रहे है इनको हम columbise देख सकते हैं columbise देख दिखना ही लग गया सबसे ज़्यादा सैलिंग यह रही इसमें यह रही फर्वरी के महिने में सबसे ज़्यादा सैलिंग MI की होई है और यहाँ पर आप दे सकते हैं Samsung की होई है यहाँ पर लावा दिखा रहा है यहाँ पर भी लावा दिखा रहा है अगर कोई value negative होगी बान के चलिए यह value negative है minus 26 तो देखिए वो value नीचे आजाएगी ठीक है दोस्तों negative value जो होती है वो यहाँ पर मीचे आजाता है और अगर positive है तो positive रहती है हम इनकी designing करने के लिए यहाँ जा करके आप देख सकते हैं highlights देखा सकते हैं जो largest value है lowest value है negative value है वो रंगन दिखानी रंगी नापको negative दिखानी है तो negative दिखा सकते हैं और यह first value and first or last point इनको हम दिखा सकते हैं यहाँ से इनके color अलग अलग type के हैं वो देख सकते हैं यह तो अलग अलग style हम इन पर apply कर सकते हैं बहुत ही easy तरीके से लेकिन यहाँ जो option है यह बाला win or loss यह आपको सिर्फ negative और positive value दिखाएगा अगर बहुत कोई value इस column में zero से positive है तो वो उपर line दिखाएगा और negative में है तो वो नीचे line दिखाएगा बस यह कोई भी line को up add down करके यह largest में नहीं दिखाएगा यह सिर्फ negative और positive में दिखाएगा इसलिए इसकी जो line आती है वो same रहती है बराबर रहती है ठीक है तो यह lines यूज करना चाहते है तो lines का इस्तिमाल कर लीजिए columns यूज करना चाहते है तो column का इस्तिमाल कर लीजिए और win और loss का इस्तिमाल करना चाहते है तो इसका इस्तिमाल करके भी हम अपने graph के रूप में चार्ट यासी साथ तचनाई दिखा सकते हैं इसमें अगर कोई रेंज बढ़ जाती है जैसे कि मैंने ये नीशे बनाया है तो मैंने गलती की बना करके मैं इसको जड़ा आसे अठाता हूँ मैं आपको भी फिर से पताऊँगा कैसे करना है मानके चलिए ये आपने ऊपर की लाइन में एक रोली और यहां पर आपने स्पार्क लाइन को मगाया है ये रेंज ले लिया आपने और ये रेंज लेने के बाद इसकी लोकेशन भी आपने ले लिया और रोके कर दिया स्पार्क लाइन आ चुकी है इस line को आप drag कर सकते हैं इसे थोड़ा सा चोड़ा कर देती है और इक columns में मगा सकते हैं ठीक है तो columns मगाने के बाद अब आप देखिए मायन की चलिए by chance यहाँ पर आपने कुछ item बढ़ा दिये आपने बाद में इसमें कुछ option जिसे के आपने poko हाँ और भी वहाँ तो abbiamo घ्रञधा नहीं कुछ कुछ से one plus ठीक है तो इनकी भी आपने value डल दि इसे के 20 इस महीने में इस महीने में 23 इस महीने में 43 25 जो आपन इस बढ़ दि फिर आपने इस महीने में इसकी selling डल दि ठीक है अब आप देखेंगे कि यहाँ पर जो दिख रहा है उपर वो कमा रहा है तो अभी हम इसको क्या करेंगे इसकी range को बढ़ाने के लिए design में जाएंगे और edit range पर click करेंगे edit range पर click करने के बाद आप edit group location पर जाएंगे और जो इसकी जो range है उसको आप फिर से reselect कर लेंगे नीचे तक ठीक है और ok कर देंगे जैसे आप ok करेंगे इस सब की automatically value चार्ट या graph change हो जाएगा आपको किसी के भी बढ़ाने की कम करने की जरूरत नहीं है वो automatically ले लेगा ठीक है तो हम इस पिकार से किसी चार्ट बगरा की range को भी यहां से edit कर सकते हैं अगर edit single line, single spec line चंज करना है केबल एक line को ही चंज करना है एक column को ही तो केबल एक column को ही चंज कर सकते है जो चना होगा केबल उसी का चंज होगा पूरा करना है range तो group जहां से होगा hide and hide empty cell कोई cell empty है तो इसको hide and hide भी कर सकते है अपन ठीक है तो यह line को सिखा हमने line, spark line मंगाने के लिए column, graph की तरह मंगाने के लिए और यह win, loss, table, negative और positive value दिखाने के लिए यह बाकी case में हम highlights कर सकते हैं high point, low point, first point, last point वगरा को highlight करना है negative value highlight कर रहा है तो कर सकते हैं, ठीक है और यह बहुत यहीजी है अब बारी आती है इनको हटाने की अगर आप कोई spark line मंगाते हैं और click करके आप keyword से delete की दबाते हैं delete तो कुछ नहीं होता यह delete नहीं होती है इनको delete करने के लिए ज़रूरी है कि आप design spark line groups किसे पर भी click करेंगे तो वो selected हट जाएगा और पुरा group अटा मत चाते हैं तो यहां जा करके group वाले से भी पूरी group को हटा सकते हैं इस तकार से हम spark line को हम बड़ी easy तरीके से design में जाके जहां से clear भी कर सकते हैं ठीक हैं आप पहले चुनने जी उसको चुनने के बाद design spark line और group तो यह एज़र डिलीट हो जागा तो हम इस परक लाइन को बनाना सीखा spark line को उसमें modify करना सीखा, design करना सीखा और हमने यहाँ पर spark line को और भी तरीके से यूज़ करना सीखा बाकी के चीज़ें बची हैं filter link वगरा जे मैं पहले MS bird में सिखा चुका था लेकिन फिर भी आपको बता देता हूँ ताकि यह इसी वीडियो में कबर हो जाएगा बाकी के नई चीज़ें हम नई वीडियो में सिखेंगे slicer क्या होता है अगर आप किसी भी column को select कर लेते हैं और select करने के बाद आप जब ऐसे select कर लेंगे और slicer पर क्लिक करेंगे तो यह एक box सामने आएगा यह filter की तरह होता है filter की तरह यह box सामने आएगा यहां से आप sorry आप पहले इसको table में convert करना पड़ेगा इसको आप table में convert कर लीजिए convert करने के बाद आप insert में जाएं slicer पर जाएं यह box सामने आएगा यह box आने के बाद आपको किस में slicer बनाना है brand wise, name wise, जिस पर भी बनाना है आप उस पर click कर दीजिए माल लीजिए आपने बना दिया brand पर और okay, तो देखिए brand के नाम पूरी यहाँ पर आ चुके है अब आप इससे क्या करेंगे, यह filter की तरह काम करता है आप करेंगे LG पर click, तो cable LG का data सामने आएगा macro max, देखिए cable OC OC का data सामने आएगा जिस पर click करेंगे, आप control रबागे click कीजिए तो एक साथ दो लोगों का भी data आजाएगा दो लोगों का, तीन लोगों का data भी आजाएगा यहाँ के लिए करेंगे तो फिल्टर हट जाएगा एक साथ सारे data सामने आजाएगे तो हम इस परकार से slicer का इस्तिमाल कर सकते हैं इस अठाना चाहते हैं तो click कीजिए और delete को दबा दीजिए सराइसर भी हट जाएगा यह timeline है इसका use क्या है यह जो option है timeline इसका इस्तिमाल जो किया जाएगा pivot table को पर किया जाएगा तो इसके लिए मैं pivot table बनाऊँगा और आपको बताऊँगा क्या होता है pivot table कैसे बनाते हैं आप पराणरी वीडियो में देख सकते हैं सीख सकते हैं मैं pivot table बनने के बाद आपके सामने आता हूँ देखिए मैंने यह data बना लिया जब भी आप spark line का use करेंगे column नहीं बनाया तो आप उसमें timeline का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे ठीक है तो date बना लिजिए यहां थोड़ा समझते हैं कि मैंने क्या किया है इस table में आप थोड़ा समझ लिजिए आप इसी पिकार कि और भी example लेकर कोई भी table बना सकते हैं यह मैंने इसलिए बनाई ताकि time भी नाम बगरा repeat होंगे यह date है किस तारिक में किस product को कि state में किस बेक्ती ने कितना बेचा है और उसकी cell कितनी है वो यहाँ पर total आ गया है ठीक है तो यह cell कितनी आई है कितनी unit है यह दिखा रहा है इस तारिक में table UP में सौहन ने बेची है बीस और इतना रिपे की तो यह इस परकार से यहाँ पर एक मतलब एक छोटी से मैंने table बना ली है इसको आप select करके कोई भी heading style यहां से दे दीजिए यह वाली कोई भी दे दीजिए अब से से बेले बनाएंगे पाइबर table पाइबर table कैसे बनाते हैं आप पराणी बीडियो में देख सकते हैं मैं फिलाल इससे जल्दी जल्दी बना रहा हूं ठीक है insert पर click किया पाइबर table पर click किया यह box आता है इसमें अगर मुझे इसी सीट पर बनाना है तो यहाँ पर click कर दूँगा यहाँ न्यू पर बनाना है तो new worksheet पर मैं यहाँ से ले लूँगा ठीक है और मैं new पर बना लीता हूं click किया नई worksheet पर आगई दिखाली एक plot type का मैंने बताया था बन जाता है यहाँ पर आपको जो data चाहिए जैसे मुझे name चाहिए किस बेक्ती ने क्या बेचा है वह चीज और उनकी मुझे total cell चाहिए तो cell को मैं यह ले ली मैंने और किस states में बेची है तो मैं यहाँ से ले ले लेता हूं मैं चाहँ तो state का column ड्रेक करके यहाँ लगा दो column में तो जो आ गया यह मेरे पास गुरुबिंद ने डैली में cell की है MP में cell की है राजस्तान में UP में कोई cell नहीं है total cell गुरुबिंद की जे रही महिस की मोहन की निरेंजन की सारे जो मेरे वरकर्स हैं उनकी जो cell है वो दिख रही है total यहाँ पर मैंने date column को इस्तेमाल नहीं किया है date के जो date column होता है उसी के according ही हम timeline बनाती है तो मैं यहाँ पर date column मैंने यहाँ यूज नहीं किया है लेकि date column के लिए मैं अब analyze में जाकर के यहाँ से यूज कर सकते हैं यह क्या है यह एक जो कह सकते है मीनु वार जो सामने आपके आया है वह क्यासे आया है इसमें आपन कोई भी चीज सार्च कर सकते हैं for example जैसे कि मैं इसमें बोलूँ कि मुझे अब इसके अंदर 2020 की cell देखनी है तो 2020 यूपर लिखा हुआ है और 2020 में केबल जन्वरी की देखनी है तो जन्वरी पर क्लिक किया जन्वरी में कोई cell नहीं है ठीक है यहां पर देखिए 2019 2019 में आगए 2019 में चाह करना है आपको 2019 में जन्वरी में कितनी cell हुई है 2019 में कोई cell नहीं है February में February 2019 में तीन लोगों ने selling की है जी मेरी total selling यहां पर देख रही है ठीक है हम यहां से हम चाहें तो ऐसे क्लिक करके year 22 भी देख सकते हैं कि मुझे केबल 2018 की cell देखनी है तो 2018 पर क्लिक कर देंगे 18 पर क्लिक किया 18 की selling आ चुकी है 37,000 400 रपर की 2019 पर करता हूँ 2019 की cell आ चुकी है और 2020 करूँगा तो 2020 की cell आ चुकी है यह year by देखने के लिए आपको और quarterly देखना है तो quarterly भी देख सकते है quarterly 1 2, 3, 4 4 quarter होते हैं तो यहां पर देखिए 4 quarter में दिहा रहा है आप quarter by भी देख सकते है quarterly भी report देख सकते हैं आपको अगर monthly देखना है तो monthly भी आ रही है और यहां से day by day देखना है तो आप day by day भी अपनी selling को देख सकते हैं तो monthly देखना है तो monthly देखनी जीए देखिए जनवरी February में यह selling है है ना आपको अगर quarter ली देखना है तो quarter देख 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 लीजीए 2019 में 2nd quarter में 3rd quarter में और 4th quarter में कोई साल नहीं है इसमें पहले quarter में सेल है 2nd में 3rd में 3rd में है 4th में कोई सेल नहीं है तो देखिए हम इस पिकार सेजिए automatically data find हो जाता है filter हो जाता है हम इसे बड़ी easy तरीके से कर सकते हैं आपको इसे हठाना है तो यहां से clear कर दीजिए जिप पूरा का filter हड़ी आएगा और इसमें कुछ changes भी से खाता हूँ आपको advance option में जैसे कि आप option में गई तो यहां से आप इसके color design बगरा change कर सकते हैं एक चीज मैं और बता हूँ आपको कि जब अपन मंतनी काम करते हैं जैसे कि मैंने इसमें 2019 में click किया 2019 February तो देखिए February में कोई selling है हम इसे पकड़के खिशेंगे तो March, April तीन मेने की selling आ चुकी है यह देखिए मई तक कोई नहीं है और केवल February और March की selling March और April की selling ऐसे drag करके भी इसको अपन बढ़ा के देख सकते हैं दो मेने की तीन मेने की भी कस्टमाइस कर सकते हैं ठीक है इसके बाद यह आप यहाँ देखिए इसे colorful chain कर सकते हैं इसके design आप look wise आपको जैसा अच्छा लगे जो आपको मन को भाई वो आप यहाँ से use कर सकते हैं filter अठा सकते हैं यहाँ से ठीक है इसमें जो आप देखेंगे header तो आप देखें ध्यान से इसमें header गाईब हो जाएगा यह देखिए यह date लिखके आ रहा था वो header गाईब हो गया मगाना है मगा सकते हैं label यह all print लिखके आ रहा था वो गयाब हो जाता है ठीक है इस का बार अगर इसका size बड़ा है तो इसका बार शो करना है अठाना है उसके लिए timeline जो time label यहाँ से time label लिखा है month उसको अगर अठाना है show करना है तो यहाँ से हम इने show और hide कर सकते हैं जिसकी height orbit बढ़ाने के लिए तो इसके हम यहाँ से directly कर सकते हैं इसके लाब हम इसे भी plus minus से भी इसकी height orbit को change कर सकते हैं इसमें एक चीज़ और दीए दोस्तों तो मैं आपको बता दूँ के अगर हम एक से अधिक pivot table इस्तिवाल कर रहे हैं इस जगापर तो हम यहाँ से इसका connection देख सकते हैं यहाँ से हम इसका connection देख सकते हैं जहाँ click करेंगे तो यहाँ के लिए एक ही pivot table है इसलिए के लिए का नाम आ रहा है बरना और भी होती तो हम इन pivot table को इसमें link कर सकते हैं और उनकी link को यहाँ से अठा भी सकते हैं ठीक है तो यह इस पिकार से हमने बनाया अब इसको हम हटाते कैसे हैं हटाने के लिए easily border पर click करें और keyword से delete press कर दीजी हट जाएगा pivot table हटाना मैंने बताया था इसको ठाने के लिए आप pivot में जाएगे design अनलाइज में गए और यहाँ click करके आप इसको करेंगे clear all तापकि pivot table भी हट जाती है तिस्तरकार से हम किसी भी Excel के अंदर काम कर रहे हैं तो भापे pivot table पर timeline बनाना सीखा आज हमने timeline बनाना सीखा timeline को कैसे अपन customize करते हैं वो सीखा कैसे से अठाते हैं वो सीखा तिके दोस्तों बाकी की इसमें जो option दिये हुए है hyperlink, test box, symbol बगवारा जो हम msbird में सीख चुके है आप उने msbird की video में जाकर सीख सकते हैं आज की video में इतना ही good luck and good bye